जो प्रेम यादव की हत्या में जो शरीक लोग थे, अभी तक उनको प्रशासन ने पकड़ा नहीं है।
ब्राह्मण को शादी ब्याह और किसी भी काम के लिए ब्राह्मण को बुलाया ना जाए, उनका पूरी तरह से सामाजिक बहिष्कार किया जाए।
यादव सेना का एक बयान था कि ब्राह्मणों का हुक्का पानी बंद कर देंगे, तो क्या वहाँ उस इस बात पर भी चर्चा हुई थी? नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रमोद गुप्ता और आप देख रहे हैं j bharat news. आज हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए jaunpur सांसद Shyam Singh Yadav हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर। आप सर यादव सेना की महासभा में गए थे, क्या बातचीत हुई वहाँ?
यादव सेना और तमाम दर्जनों संगठनों ने एक महापंचायत लखनऊ में बुलाई थी कि जो पिछड़ों और दलितों के खिलाफ जो इस सरकार की जोर जुल्म और ज्यादती है, उसको कैसे निपटा जाए, सब लोग संगठित होकर के। इसी कड़ी में आपने देखा होगा कि पिछले 20 दिनों पहले देवरिया में एक जघन्य हत्याकांड हुआ। प्रेम यादव को घर पे बुला करके साजिशन उन्होंने उन पर हमला करके उनको हत्या कर दी और उसके प्रतिक्रिया स्वरूप प्रेम यादव के आदमियों ने जा करके उस पंडित जी के, दुबे जी के घर पांच लोगों को मार दिया जिन्होंने उनको बुला करके मारा था। अब देखिए, हत्या तो दोनों ही हुई, वो दोनों परिवारों में बहुत क्या कहिए दुर्भाग्यपूर्ण है, दर्दनाक भी है, जो कि नहीं होना चाहिए, लेकिन अब हो गई। लेकिन उसको जातिवाद का रूप देने की कोशिश सरकार लोगों ने, जो कि ठीक नहीं है।
ब्राह्मणवाद और यादववाद।
क्यों आप समझिए, जब प्रेमचंद की हत्या के बाद जो लोग तैश में, गुस्से में उनके घर पर आक्रमण किया, दुबे जी के घर, उसमें ज्यादातर लोग ब्राह्मण ही थे। प्रेमचंद का तो एक भाई था, लेकिन उनके साथ उनसे लगाव रखने वाले, उनसे संबंध रखने वाले ब्राह्मण थे। तो इसमें कहाँ जातिवाद की बात आ जाती है? जब ब्राह्मण के घर आक्रमण में ब्राह्मण लोग भी गए तो इसमें जातिवाद का, इसको जानबूझ करके एक राजनीतिक फायदा लेने के लिए बीजेपी पार्टी के लोग इसको जातिवाद का रंग देते हैं, जबकि ऐसा नहीं है। हमारा तो ये कहना है कि हत्या चाहे जैसे भी हुई, जिसने भी किया, सही आरोपियों को ढूंढ करके निष्पक्ष रूप से, एक फेयर रूप से सबको खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, चार्जशीट लगनी चाहिए और उनको सजा मिलनी चाहिए।
यादव सेना का एक बयान था कि ब्राह्मणों का हुक्का पानी बंद कर देंगे, तो क्या वहाँ उस इस बात पर भी चर्चा हुई थी?
नहीं, मेरे सामने तो इस बात पर चर्चा हुई नहीं, लेकिन मैं इससे सहमत नहीं हूँ कि ये समाज में एक जाति दूसरे जाति से मिल करके सबको आपस में हारमोनियस वे में रहना चाहिए, सद्भावना के साथ रहना चाहिए। अब एक जाति का हुक्का पानी बंद करके उनका बहिष्कार करके ऐसे काम समाज में चलता नहीं है। अब कोई न कोई बहुत लोग होते हैं भाषण देने वाले, तो कुछ न कुछ लोग अपने एंगल से ये भी बात करते हैं। इससे मैं इत्तेफाक नहीं रखता। सबको मिलकर चलना चाहिए, अपने हक की लड़ाई लड़ें, अपने फायदे के लिए लड़ें, वो दूसरी चीज़ है। लेकिन एक जाति विशेष का कहना हुक्का पानी बंद कर देंगे, इससे तो कोई कोई मतलब सिद्ध नहीं होगा।
देवरिया में प्रशासन किस तरीके से फैल रहा है, आपको क्या लगता है?
अब प्रशासन तो अभी तक फेल रहा ही है, क्योंकि जो प्रेम यादव की हत्या में जो शरीक लोग थे, अभी तक उनको प्रशासन ने पकड़ा नहीं है और सत्ता का संरक्षण है उनको। लेकिन मैं समझता हूं कि एक न एक दिन जरूर आएगा, प्रशासन चेतेगा और उस पर कार्रवाई करेगा।
अभी खास बातचीत कर रहे थे jaunpur सांसद Shyam Singh Yadav, जिनका कहना है कि प्रशासन को निष्पक्ष रूप से कार्रवाई करनी चाहिए। प्रेमचंद यादव के परिवार को न्याय नहीं मिल पा रहा है। प्रमोद गुप्ता, J bharat, jaunpur.